कोब्रा साम्प का वीडियो बनाना युवक को पड़ा महंगा गुजरात में वलसाग जिले के धरंपुर जहरीला साम्प पकरते समय वीडियो उत्रवाना एक युवक को बेहत भारी पड़ गया पुलीस ने आज बताया कि आदिवासी बहुल धरंपुर शहर के वालोट भलिया इलाके में कबार की एक दुकान में कल शाम साम्प निकला था गयर प्रश्टिक्चित लेकिन आजबास के इलाकों में कई बार साम्प पकर चुके तुशार पटेल 35 वहां पहुँच गए और साम्प पकरने लगे उनका कोई साथी या परचित इस घटना का मोबाइल पून पर वीडियो बनाने लगा साम्प ने तुशार को जबरदस्ध धंग से काट लिया तुशार ने साम्प के मुह को पहले एक चड़ी से दबा दिया और पूश की तरफ अपना पैर रख दिया लगभग चार फुट लंबे साम्प को बाद में उसने मुह के निकट हाथ से पकर लिया जब वह से एक डिब्बे में डाल रहे थे तब ही अंतिम समय में मुह छोड़ते ही साम्प ने उनके दाहिन या अंगुछे में जबरदस्ध धंग से काट लिया इसके बाद भी उसने इसे डिब्बे में बंद तो कर दिया पर बाद में जहेर का असर होते ही लोग उन्हें अस्पताल लेकर दोरे फिलहाल वे है एक नीजी अस्पताल के आई सीओ में जिंदगी के लिए संखर्ष कर रहे है सेट नूस की रपोर्ट